हेलो फ्रेंड्स, aam ka achaar खाना सभी को बहुत ही पसंद होता है, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे पास टाइम नहीं होता है, धूप की व्यवस्था सही नहीं होती है, जिस कारण हम चाहकर भी aam ka achaar नहीं बना पाते हैं। लेकिन आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करूंगी जिसमें आपको बहुत ही कम टाइम लगेगा और धूप की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक किलो आम लिया है। इसे बहुत अच्छे तरीके से हमने पानी से साफ़ कर लिया है और फिर इसे टॉवल से सुखा लिया है और थोड़ी देर के लिए फ़ैन के नीचे भी रख दिया था, जिससे इसमें जो भी मॉइस्चर हो वो ख़त्म हो जाए। और अब हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने कुछ आम को कट कर लिया है और एक मैंने आपको दिखाने के लिए रखा है। तो आप ये देखिए, कुछ इस तरीके से हम इसे कट करेंगे और इसके बिल्कुल बिल्कुल ही छोटे-छोटे से पीसेस हम कट करेंगे ताकि ये बहुत आसानी से पक जाए। तो इस तरह से हमने सारा आम काट कर रेडी कर लिया है। इसके अचार बनाने के लिए जब भी हम आम को चूज़ करें तो आप ऐसा आम लीजिएगा जिसमें गुठली जो होती है वो छोटी हो और पल्प ज़्यादा हो। और आइए तब तक हम अब इसके लिए मसाला बनाकर रेडी करते हैं। मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून सौंफ लिया है। सौंफ हम मोटे दाने वाले लेंगे और टू टेबल स्पून पीली कलर वाली मस्टर्ड हमने ली है, टू टीस्पून अजवाइन, वन टीस्पून कलौंजी और लगभग छः से सात लाल मिर्च। और अब मैं इसमें वन टीस्पून मेथी के दाने और वन हाफ टेबल स्पून जीरा भी ऐड करूंगी। इन सबको हम पैन में डालकर ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसे हमें थोड़ा गर्म कर लेना है। और फिर इसे एक ग्राइंडर में डालकर इसका बिल्कुल दरदरा सा हम पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे। अब हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ले लिया है और इसे गर्म कर लिया है। और अब मैं यहाँ पे वन कप मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ और ऑयल को हम बहुत अच्छे तरीके से पहले गर्म कर लेंगे। जब ऑयल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो फिर उसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और उसके बाद अब मैं यहाँ पे लहसुन डाल रही हूँ। लहसुन हम अच्छी क्वांटिटी में लेंगे। जो बड़ी पीसेस थी उसे हमने दो पार्ट में कट कर लिया है। जब लहसुन थोड़ी सी भून जाए तो हम इसमें कटे हुए आम को डाल देंगे और फिर इसे हम भून लेंगे। जब आम थोड़ी सी पक जाए तो हम इसमें हींग डालेंगे। हींग हमने यहाँ पे लगभग वन टेबल स्पून हींग हमने इस्तेमाल किया है। हींग से अचार का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है और ये हमारे पेट के लिए भी अच्छा होता है। और अब हमने यहाँ पे मसालों को ऐड कर दिया है। जो मसाला हमने बनाकर रेडी किया था उसका लगभग थ्री टेबल स्पून मैंने इसमें मसाला ऐड कर दिया है। टू टेबल स्पून हल्दी powder, two and half tablespoon Kashmiri लाल मिर्च। और अब हम इसमें one and half tablespoon black salt add करेंगे और नॉर्मल सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर देंगे।
आप चाहें तो इसमें नॉर्मल जो लाल मिर्च की पाउडर होती है आप उसे भी ऐड कर सकते हैं। तीखा आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ कश्मीरी लाल मिर्च का ही इस्तेमाल किया है, जिससे अचार का कलर जो है वो बहुत ही अच्छा आएगा। और इन सभी को डालकर हम अच्छे तरीके से इसे चला लेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। अब मैं इसमें कुछ करी पत्तों को ऐड कर रही हूँ। मेरे पास जो करी पत्ता है वो सूखा है, इसलिए मैं इस टाइम पे ऐड कर रही हूँ। अगर आप फ्रेश करी लीफ का इस्तेमाल कर रहे हो तो जिस वक्त आप लहसुन डाल रहे हैं उस वक्त ही आप फ्रेश करी लीफ को भी इसमें डाल दें। करी लीफ से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। इन सबको डालकर हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम पकने देंगे। आम को अच्छी तरीके से पक जाने में आपको लगभग पाँच से सात मिनट लग सकता है। अगर आपको आम के अचार को काफ़ी लंबे टाइम के लिए रखना है तो आप इस टाइम पे इसमें वाइट विनेगर को ऐड कर सकते हैं। आप एक किलो आम में लगभग three table spoon white vinegar को ऐड कर दी तो भी अचार बनकर बिल्कुल रेडी है। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इतना पकाना है कि इसका जो पीस है वो सॉफ्ट हो जाए और ये अच्छे तरीके से पक जाए। जब तक अचार ठंडी हो रही है, हमने यहाँ पे एक शीशे का बर्तन रेडी कर लिया है। इसे हम बहुत अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसे सुखा भी लेंगे। आप कोशिश कीजिएगा कि शीशे का बर्तन या चीनी मिट्टी का जो बर्तन होता है उसका ही इस्तेमाल करें। प्लास्टिक के कंटेनर में आप कभी भी अचार को स्टोर ना करें। आप देख रहे होंगे इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है और स्मेल भी बहुत अच्छी आ रही है। इसे आप किसी भी तरह का पराठा, पूरी, सिंपल सी दाल चावल, खिचड़ी, किसी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आपको हमारी recipe पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ एक नई वीडियो में। Thank you, thank you for watching.